दोस्तों माफ़ करना यार अगर आज के इस वीडियो में आपको मेरी आवाज़ थोड़ी अलग लगे, मेरा जो गला है वो थोड़ा सा ख़राब हो गया है। एक्चुअली यार बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया, पता नहीं कैसे एकदम से ख़राब हो गया, तो अब बोलने में भी ऐसे मतलब दर्द सा हो रहा गले में। लेकिन यार वीडियो ज़रूरी है, पंद्रह बीस मिनट के लिए मैनेज कर लेंगे, ठीक है। खैर दोस्तों देखो, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया और श्रीलंका के बीच में होने वाले तीसरे वनडे इंटरनेशनल मैच के बारे में। दो वनडे इंटरनेशनल के मैच ऑलरेडी हो गए हैं, दोनों के दोनों इंडिया ने विन कर लिया है, ठीक है। ये सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन ही आपको पता है। अब दोस्तों देखो यार, इस मैच में जीतने के लिए आपको जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए वो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। आपको आगे इस वीडियो में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों एक बात ध्यान रखना, इस मैच की जो फाइनल टीम होगी ना वो आपको यार आगे इस वीडियो में नहीं मिल सकती। और क्यों नहीं मिल सकती? क्योंकि यार वो अभी तक बनी नहीं है। आपको पता है अभी तक इस मैच का टॉस नहीं हुआ है, ठीक है। और जब तक टॉस नहीं होता था तब तक अपने पास नई नई अपडेट आती रहती है। टॉस होने के बाद अब दोस्तों अपने पास फाइनल प्लेइंग इलेवन आती है, ठीक है। उसको देख के हम अपनी फाइनल टीम बनाते हैं। तो भाई अपनी जो भी फाइनल टीम होगी ना इस मैच की, जिससे मैं खुद भी खेलूंगा और जिससे अपनी पूरी Fantasy Support की फैमिली भी खेलेगी, वो हमेशा की तरह टॉस के बाद मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दूंगा। तो जिस भी भाई ने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, देखो भाई टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना तो आपका सबसे ज़्यादा जरूरी काम है, आपको जरूर से ज्वाइन कर लेना है। और जो ज्वाइन कैसे करोगे, टेलीग्राम चैनल की दोस्तों जो ज्वाइनिंग लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रहा हूँ, ठीक है। उस लिंक पर क्लिक करोगे तो एक दो सेकंड के अंदर ही एकदम फ्री में आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओगे। आपको दोस्तों मैं बता दूं एक लाख तीस हजार से भी ज़्यादा लोग वहां पर हमसे जुड़े हुए हैं और रेगुलरली हमारी फाइनल टीम्स और अपडेट्स का एकदम फ्री में फायदा उठा के बहुत अच्छे विनिंग कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप नहीं जुड़े तो आपका मोस्ट welcome है और आपका बहुत ज़्यादा जरूरी है, ध्यान रखना। टेलीग्राम चैनल से आपको जुड़ी जाना है, अभी जाकर जुड़ना चाहो अभी जाकर जुड़ जाओ, या फिर इस वीडियो को खत्म करने के बाद जुड़ना चाहो बाद में भी जुड़ सकते हो। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिलेगी। और दोस्तों लगे हाथ यार मैं आपको एक बात और बोल देता हूँ कि जिस भी भाई ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लेना। लगभग पाँच लाख लोग हमसे जुड़ चुके हैं, इतने सारे लोगों ने हम पे भरोसा दिखाया तो आप भी दिखाओ, ठीक है। एकदम फ्री का फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लो। अब दोस्तों बात करते हैं देखो इस मैच के बारे में। तो यार ये वाला जो मैच है ये आज दोपहर को स्टार्ट होगा और ये वाला जो मैच है दोस्तों ग्रीनफील्ड स्टेडियम में खेला जाएगा, ठीक है। अब ये ग्रीनफील्ड स्टेडियम कहाँ पर है, सबसे पहली बात तो दोस्तों ये तिरुवनंतपुरम में है, ठीक है, साउथ के अंदर पड़ता है ये वाला सिटी। अब बात करते हैं दोस्तों इस मैदान के बारे में, लेकिन उससे पहले मौसम की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों देखो मौसम साफ रहने वाला है, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। थोड़े बहुत हल्के बहुत बादल होंगे लेकिन बारिश वगैरह का खतरा नहीं है, उसकी चिंता मत करो, ठीक है। अब दोस्तों बात करूँ यार ग्रीनफील्ड मैदान की, तो देखो यार यहाँ की जो बाउंड्रीज है ना, सबसे पहली बात तो यहाँ की बाउंड्रीज छोटी है और बाउंड्रीज छोटी होने का मतलब हो गया कि यहाँ पर चौके छक्के मारना थोड़ा सा आसान हो जाता है। इसका मतलब कि आपको बैट्समैन को अच्छा सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ का जो पिच है वो भी एकदम फ्रेश है और फ्रेश होने की वजह से यहाँ पर फास्ट बॉलर्स को भी थोड़ा सपोर्ट देखने को मिलेगा, ध्यान रखना, ठीक है। उसकी वजह से स्टार्टिंग में फास्ट बॉलर्स विकेट भी निकाल सकते हैं, ठीक है। ड्यू दोस्तों इस सिटी में थोड़ा सा रोल प्ले करेगी, इसलिए जो भी टीम टॉस जीतेगी वो हो सकता है पहले बॉलिंग करना चुन लें, क्योंकि शाम को जो है आते आते ड्यू आ सकती है इस मैदान में, ठीक है। और बाकी दोस्तों एवरेज स्कोर की अगर मैं बात करूँ तो मेरे को तो वही लग रहा है यार दो सौ अस्सी तीन सौ से ऊपर तो जाना ही चाहिए, ठीक है। बाकी दोस्तों अपने पास और भी कोई रिपोर्ट आएगी पिच से रिलेटेड तो वो भी मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर करता जाऊंगा, उसकी चिंता मत करो, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों इन दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड और रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में। तो रिसेंट परफॉर्मेंस अगर मैं बात करूँ इंडिया की, तो पिछले पांच मैच इन्होंने जो खेले हैं उनमें से तीन मैच जीते हैं, दो मैच हारे हैं। दो मैच हारे कौन सी टीम के अगेंस्ट है, बांग्लादेश के अगेंस्ट, और तीन मैच जीते कौन सी टीम के अगेंस्ट है, एक मैच बांग्लादेश, दो मैच श्रीलंका, ठीक है। वहीं अगर दोस्तों मैं बात करूँ श्रीलंका की रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में, तो वो भी आपकी स्क्रीन के सामने। पिछले पाँच में से ओनली एक मैच जीता है इन्होंने, जो कि अफगानिस्तान के अगेंस्ट जीता था। और दोस्तों अगर मैं बात करूँ उनके हेड टू हेड रिकॉर्ड की, तो जो पिछले पाँच मैच इन्होंने खेले हैं हेड टू हेड के वनडे इंटरनेशनल में, उनमें से चार मैच इंडिया ने जीते हैं, एक मैच श्रीलंका ने जीते हैं। दो मैच तो दोस्तों इसी सीरीज में खेल चुके हैं, आपको पता है। उससे पहले दोस्तों तीन मैच खेले थे जुलाई दो हज़ार इक्कीस में, तीन मैच की सीरीज थी जिसमें से दो मैच इंडिया जीती थी और एक मैच श्रीलंका जीती थी, ठीक है। तो अगर आप ओवरऑल भी देखोगे तो इंडिया का पलड़ा भारी है और इस मैच में भी यार ऑफकोर्स इंडिया के जीतने के चांसेज हल्के से ज़्यादा हैं, ठीक है। तो ये तो बात हो गई है रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में, हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में। अब हम बात करेंगे दोस्तों प्लेइंग इलेवन वगैरह की, लेकिन उससे पहले यार मैं आपको एक एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहता हूँ जिसका नाम है प्रोबो। प्रोबो के बारे में दोस्तों मैंने आपको पहले भी बहुत बार बताया, आपको पता है कि प्रोबो यार कोई फैंटेसी एप्लीकेशन ही है। यहाँ पर दोस्तों आपको टीम वगैरह नहीं बनानी होती, बल्कि दोस्तों यहाँ पर आपको सवालों के जवाब देने होते हैं। आसान यहाँ पर सवाल होते हैं, अपना ओपिनियन देना होता है और आप लाखों रुपए आप जो है प्रोबो पर जीत सकते हो। सिंपल हाँ या ना में जवाब देके, ठीक है। अब दोस्तों वो जीतने कैसे हैं वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप सबको प्रोबो डाउनलोड करना है, ठीक है। प्रोबो की दोस्तों जो डाउनलोड लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रहा हूँ, ठीक है। उस लिंक से डाउनलोड करोगे तो आपको एक फायदा ये होगा कि आप जैसे ही प्रोबो पर जाओगे आपको एक्स्ट्रा कैश मिलेगा और एक्स्ट्रा कैश जो मिलेगा उसका आप पूरी तरीके से प्रोबो पर फायदा उठा पाओगे। आपको मतलब कोई डिपॉजिट करने की भी जरूरत नहीं है स्टार्टिंग में, तो आपको जो कैश मिलेगा उसी से आप खेल सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर जीतना कैसे। तो देखो यार यहाँ पर बहुत सारी कैटेगरीज होते हैं, जिस भी कैटेगरी में आपको इंटरेस्ट हो उसी कैटेगरी में आपको घुस जाना है। जैसे कि मान लो क्रिकेट हो गई, उसके अलावा बॉलीवुड हो गई, फाइनेंस हो गई, या फिर वेदर हो गई, या फिर पॉलिटिक्स हो गई, मतलब कि बहुत सारी कैटेगरी है यहाँ पे। अब अपना जो इंटरेस्ट है वो क्रिकेट में, तो आज के मैच के क्रिकेट के सवाल देखते हैं, ठीक है। दो सवाल तो आपकी स्क्रीन के सामने अभी से हैं, जैसे कि श्रीलंका क्या स्टार्टिंग के छह ओवर में दो या दो से ज़्यादा विकेट ले पाएगी? तो छह ओवर में दो से ज़्यादा विकेट लेना पॉसिबल नहीं है वनडे इंटरनेशनल में, जहां पर बैटिंग सपोर्टिंग पिच है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर नो पे ट्रेड करूंगा। इसके अलावा इंडिया का तीसरा मैच जीत सकती है ओडीआई का, हाँ मेरे को यस पे ट्रेड करना है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे कुछ यहाँ पर सवाल है जिनमें हाँ या ना पे आपको जवाब देना है और आप लिटरली लाखों रुपए जीत सकते हो, क्योंकि लोग जीत रहे हैं यहाँ पर। जितना ज़्यादा ट्रेड करोगे उतना ज़्यादा आपका प्रॉफिट होगा, ठीक है। और सवाल देखें तो इंडिया वाला ये कौन सा मैच जीतेगी ये तो बता ही दिया है। उसके अलावा दोस्तों एक सवाल हो रहा है कि भाई क्या सूर्य कुमार यादव प्लेइंग इलेवन में होगा? तो भाई उनके खेलने के चांसेस अभी कम है, तो फिर मैं यहाँ पर नो पे ट्रेड करूंगा, क्योंकि सूर्या के रिगार्डिंग कोई भी अभी अपडेट न्यूज़ अपने पास आई नहीं है, तो फिर नो पे ही ट्रेड करूंगा ऑफकोर्स, ठीक है। आपको लगता है यस तो यस पे भी कर सकते हो। बाकी दोस्तों ऐसा है कि हाँ या ना में जवाब देके आप यहाँ पर लाखों रुपए जीत सकते हो। तो जिसने भी प्रोबो को डाउनलोड नहीं किया है वो यार एक बार डाउनलोड कर लेना, इसकी डाउनलोड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिली जाएगी, ठीक है। आपका बहुत फायदा करवा सकता है ये एप्लीकेशन, इसलिए बोल रहा हूँ एक बार डाउनलोड करके ट्राई तो करो। अभी दोस्तों हम बात करते हैं टीम न्यूज के बारे में। तो इंडिया की तरफ से जो भी न्यूज आ रही है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले बात तो दोस्तों आपको पता है पिछले मैच में युजवेंद्र चहल नहीं खेले थे इंजरी की वजह से, लेकिन यार पिछले मैच को गए हुए भी दो तीन दिन हो गए हैं, तो अभी तक फिट भी हो सकते हैं युजवेंद्र चहल। अब बस सवाल ये आ जाता है कि अगर फिट हो गए होंगे तो क्या वो प्लेइंग इलेवन में आ जाएंगे? मेरे को यार चांसेस कम लग रहे हैं, क्योंकि युजवेंद्र चहल का रिप्लेसमेंट है कुलदीप यादव, जिन्होंने काफी अच्छी परफॉर्मेंस की थी पिछले मैच में, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों देखो इंडिया ने अब जब सीरीज जीत ही लिया, जैसा कि मैंने आपको बताया सीरीज तो जीत ही चुके हैं, तीन मैच दो मैच जीत लिए, तो अब सीरीज जीत चुकी है तो अपने प्लेइंग इलेवन के साथ कुछ एक्सपेरिमेंट ये करना चाहें तो कर सकते हैं अपने जो बाकी खिलाड़ी हैं, मेन खिलाड़ी हैं, उनका वर्कलोड मैनेज करना चाहे तो कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी दोस्तों अभी तक रिपोर्ट इंडियन टीम की तरफ से आई नहीं है। और वही बात है यार, देखो जब तक टॉस नहीं होता था तब तक अपने पास नई नई अपडेट आती रहती है, और कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आएगी जो मुझे लगा कि यार आपको जीतने में हेल्प कर सकती है, वो मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर ही दूंगा, ठीक है। तो एक बार वापस बोल रहा हूँ भाई, टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। ये रही दोस्तों इंडिया की एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन आपकी स्क्रीन के सामने। और अब हम बात करते हैं इन्हीं ग्यारह खिलाड़ियों के सारे रिकॉर्ड के बारे में, ठीक है। तो जल्दी जल्दी बात करेंगे, ध्यान रखना। सबसे पहले रोहित शर्मा का नाम आ जाता है, जिन्होंने इस सीरीज में आने से पहले अपने करियर में टोटल 235 मैच खेले थे वनडे इंटरनेशनल के, जिनमें इन्होंने 9400 से ज्यादा रन बनाए, 48 से ज्यादा का शानदार बैटिंग एवरेज। और जो पिछले दो मैच खेले, पहले मैच में तो 83 रनों की शानदार पारी खेली थी आपको बताएं, लेकिन पिछले मैच में कोई ज्यादा बड़ी पारी नहीं खेल पाए, ओनली 17 रन पे आउट हो गए थे। लेकिन फिर भी यार ताबड़तोड़ बैट्समैन है रोहित शर्मा, है ना। हम हमने इनकी बैटिंग भी देखी है, साथ साथ ग्रीनफील्ड का जो मैदान है, बाउंड्री छोटी है, तो डेफिनेटली हम रोहित शर्मा को अपनी टीम में ट्राई करेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ऑप्शन आता है शुभमन गिल का, ये भी कंसिस्टेंट है, 57 का बैटिंग एवरेज होल्ड करते हैं, यानी कि बंदा कंसिस्टेंट है। और पिछले दो मैच अगर आप देखोगे, पहले मैच में तो ये भी चले थे, सेवेंटी रनों की शानदार पारी खेली थी, लेकिन दूसरे मैच में इक्कीस रनों की पारी खेल पाए थे, बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाए थे। उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूं विराट कोहली की, तो भाई एक शतक इनका ऑलरेडी इस सीरीज में आ चुका है, हालांकि पिछले मैच में ये भी नहीं चल पाए थे, है ना, लेकिन फिर भी यार वो विराट कोहली है, वो कब चल जाए कोई नहीं कह सकता, ठीक है। तो ध्यान रखना विराट कोहली, ये जो टॉप थ्री है ना, ये तीनों की तीनों अपनी स्मॉल लीग के लिए इंपॉर्टेंट पिक है। उसके बाद दोस्तों नाम आ जाता है के एल राहुल का, ठीक है। इन्होंने ये कुछ मैच खेले हैं, फोर्टी एट मैच, सत्रह सौ ज्यादा रन है, ठीक है। ये पुराना बैटिंग एवरेज वगैरह है इनका इस सीरीज में आने से पहले का। और अब बात करें दोस्तों इस सीरीज में, तो यार दोनों मैच में इन्होंने अच्छे पॉइंट दिए हैं। अब सवाल ये आ जाता है कि क्या के एल राहुल को अपनी टीम में रखना है, क्योंकि दोनों मैच में अच्छे पॉइंट दिए हैं, तो हाँ भाई ये कन्विंसिंग चीज है। लेकिन मैं आपको बता दूं इनका जो बैटिंग ऑर्डर है वो है नंबर पांच पर, नंबर पांच तक बैटिंग आए ओडीआई में उसके चांसेस अच्छे खासे रहते हैं। लेकिन ये वाला जो पिच है इसकी बाउंड्रीज छोटी है और ये बैटिंग फ्रेंडली माहौल रहता है यहाँ पर, इसलिए बैटिंग आने के चांसेस थोड़े कम भी हो सकते हैं और हो सकता है बहुत कम इनकी बैटिंग आए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर नेक्स्ट में बात करूं तो श्रेयस अय्यर का ऑप्शन आता है, ये नंबर चार पर आपको बैटिंग करते हुए दिखेंगे। दो मैच अभी तक जो खेले हैं दोनों में ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट रनों की पारी खेली है, बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन यार श्रेयस अय्यर एक अच्छे बैट्समैन है, जब बड़े फॉर्मेट की बात आ जाती है, ओडीआई टेस्ट वगैरह में अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं, तो ध्यान रखना कभी भी अच्छी परफॉर्मेंस ही कर सकते हैं। हार्दिक पांड्या दोस्तों पाँच छह ओवर कर रहे हैं, लेकिन बॉलिंग के साथ कोई खास परफॉर्मेंस कर नहीं रहे, दो मैच में एक विकेट लिया है, ठीक है। बैटिंग के साथ थोड़े बहुत रन आपको जरूर बना के दे सकते हैं। अक्षर पटेल की अगर मैं बात करूं तो इसका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने, पिछले मैच में ट्वेंटी वन रन बनाए थे, बॉलिंग के साथ एक विकेट लिया था, मतलब कि बॉलिंग के साथ वो ये डिसेंट परफॉर्मेंस है, बैटिंग के साथ भी डिसेंट है, कोई खास नहीं है। मोहम्मद शमी की अगर मैं बात करूं इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने। अभी दोस्तों इनकी भी जो बॉलिंग है वो उतनी क्लिक नहीं कर पा रहे हैं, दो मैच में एक ही विकेट इन्होंने अपनी टीम के नाम किया है, ठीक है। कुलदीप यादव की दोस्तों अगर मैं बात करूं तो पिछले मैच में खेले ही थे, मैंने आपको बताया था, सक्सेस हुए थे, तीन विकेट लिया था। लेकिन क्या कुलदीप यादव को इस मैच में रखना है अपनी टीम में, इसके ऊपर मेरे को डाउट है। क्यों डाउट है? क्योंकि यार जो पिच है, पहली बात तो बैट्समैन को सपोर्ट करेगा, दूसरी बात बॉलर्स को अगर थोड़ा बहुत सपोर्ट मिलेगा तो वो फास्ट बॉलर्स को मिलेगा, स्पिनर को उसको जो है सपोर्ट बहुत कम रहेगा। एटलीस्ट ये अभी तक अपने पास इन्फॉर्मेशन है। बाकी देखते हैं अपने पास फाइनल पिच रिपोर्ट में क्या इन्फॉर्मेशन आती है। हो सकता है फाइनल पिच रिपोर्ट में आ जाएगी भाई स्पिनर को सपोर्ट है, तब तो फिर मैं आंख बंद करके कुलदीप यादव को अपनी टीम में उठा लूंगा, ठीक है। तो फाइनल पिच रिपोर्ट जो भी अपने पास आएगी मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर करूंगा, उसको ध्यान से सुन लेना क्योंकि वो इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो उमरान मलिक का ऑप्शन आ जाता है। डेफिनेटली यार अपनी टीम में रखेंगे, स्पीड गन है ये बंदा तो, और मोहम्मद शाह डेफिनेटली ये बंदा भी अपनी टीम में रहेगा क्योंकि ये बंदा भी वनडे इंटरनेशनल में काफी अच्छी परफॉर्मेंस कर रहा है। इसकी इकोनॉमी रेट देखो यार पांच से भी नीचे है, ठीक है, और साथ साथ विकेट रेगुलरली लेता है, पिछले दो मैच में पांच विकेट ले चुका है, ठीक है। तो ये उमरान मलिक और मोहम्मद सिराज दोनों के दोनों टीम के इंपॉर्टेंट पिक हो जाते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों श्रीलंका के बारे में, तो इनकी जो टीम न्यूज है वो भी आपके स्क्रीन के सामने। बस एक ही है कि पथुम निशांका आपको पता है कि इंजर्ड थे, अब बात यह है कि रिकवर हो गए होंगे तो आपको इस मैच में खेलते हुए दिख जाएंगे, अगर नहीं हुए होंगे तो फिर नहीं खेलते हुए दिखेंगे, ठीक है। और भी दोस्तों कोई अपडेट आएगी अपने पास श्रीलंका की टीम की तरफ से तो मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर करता जाऊंगा। ये रही दोस्तों उनकी एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन। और अब हम बात करते हैं इन्हीं ग्यारह खिलाड़ियों के सारे रिकॉर्ड के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों अपने पास ऑप्शन आता है एन फर्नांडो का, जिन्होंने पिछले मैच में अपना डेब्यूट मारा था वनडे इंटरनेशनल में और फिफ्टी रनों की शानदार पारी खेली थी, ठीक है। तो अगर पथुम निशांका एकदम फिट है भी तो भी यार I don't think कि फर्नांडो को बिठाया जाएगा क्योंकि बंदे ने फिफ्टी मारी थी, ठीक है, और किसी को रिप्लेस करेंगे अगर निशांका आएंगे तो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ऑप्शन आता है मेंडिस का, जिन्होंने जिनका जो रिकॉर्ड है आपके स्क्रीन के सामने थर्टी टू का बैटिंग एवरेज होल्ड करते हैं। पिछले मैच में थर्टी फोर रनों की पारी खेली थी, उससे पहले डक पे आउट हो गए थे, मतलब कि बैटिंग तो ये भी कर सकते हैं, थर्टी फोर रनों की पारी खेली थी, बस थोड़े से और पुश करते फिफ्टी आ जाती, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अविष्का फर्नांडो, इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने, ये बंदा इस सीरीज में नहीं चल पा रहा है, ठीक है। धनंजय डी सिल्वा बॉलिंग करते हैं दोस्तों, लेकिन तीन या चार ओवर बॉलिंग करते हैं, उसमें एक आधा विकेट निकाल लिया तो निकाल लिया। पिछले दो मैच में तो एक एक विकेट इन्होंने निकाला है, ठीक है। एक मैच में बैटिंग से भी अच्छे पॉइंट दिए हैं, यानी कि बंदा बैटिंग भी कर सकता है, बॉलिंग भी कर सकता है, और अगर ऐसा है तो अपनी टीम में हम रख भी सकते हैं, ज़्यादा डाउन the order भी नहीं है इनका बैटिंग, है ना। उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूँ चरित असलंका का नाम आ जाता है, बंदा बैट्समैन अच्छा है, फोर्टी सेवन का बैटिंग एवरेज होल्ड करता है, लेकिन इस सीरीज में ये भी क्लिक नहीं कर पा रहा है। पहले मैच में ट्वेंटी थ्री, दूसरे मैच में पंद्रह, ठीक है, मतलब स्टार्ट मिलती है इसको, बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो अपनी स्मॉल लीग की टीम में हम चरित असलंका को नहीं रखेंगे, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ग्रैंड लीग की कुछ टीम में इनको ट्राई कर लेना, ठीक है। उसके बाद दोस्तों दसुन शनाका की अगर मैं बात करूं, इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने। पहले मैच में तो ताबड़तोड़ पारी आई ही थी, लेकिन दूसरे मैच में नहीं आई। दूसरे मैच में दो रन पे आउट हो गए थे, साथ साथ बॉलिंग के साथ ओनली दो ओवर इन्होंने किए थे जिनमें एक भी विकेट अपने टीम के नाम नहीं किया था, ठीक है। और ये बात मैंने आपको शायद पिछले मैच के वीडियो में भी बोली थी कि भाई शनाका को अगर रिस्क लेके ड्रॉप करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है। जिसने रिस्क लिया होगा, ड्रॉप किया होगा, उसके बल्ले बल्ले हो गए होंगे। उसके बाद दोस्तों अगर मैं हसरंगा की मैं बात करूं तो इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने, चाहे कितना ही अच्छा स्पिनर हो विकेट नहीं ले पा रहा है। पिछले दो मैच में टोटल बीस ओवर इस बंदे ने किया है, विकेट एक भी नहीं लिया। बैटिंग के साथ थोड़े बहुत पॉइंट दे सकते हैं, तो अगर बैटिंग की वजह से इनको अपनी टीम में रखना चाहो तो रख सकते हो। हालांकि दोस्तों बॉलिंग तो पूरे दस ओवर करेगा ही, अच्छा स्पिनर भी है, इसको भी हम इग्नोर नहीं कर सकते, तो विकेट ले भी सकता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों चमिका करुणारत्ने, इस बंदे का रिकॉर्ड आपके स्क्रीन के सामने, आठ या नौ ओवर ये बंदा करता है, पिछले दो मैच में तीन विकेट ले चुका है, और बैटिंग जब आएगी तो दस पंद्रह रन तो आप इनसे भी एक्सपेक्ट कर ही सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूँ, ऑप्शन आ जाता है अपने पास वेलालाज का, इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने है, ठीक है। इन्होंने आठ मैच खेले, नौ विकेट लिए, मतलब ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है। पिछले दो मैच में एक भी विकेट अपनी टीम के नाम नहीं किया है। कसुन रजीता पिछले दो मैच में चार विकेट कर चुके हैं और लाहिरू कुमारा पिछले मैच में खेले थे, दो विकेट अपनी टीम के नाम किए थे, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ पेसर्स की तो रजिता और कुमारा में अगर मेरे को किसी एक को रखना हो तो फिर मैं रजुता के साथ जाऊंगा, अगर आपको दोनों अपनी टीम में रख रहे हो तो दोनों भी रख सकते हो, इसमें भी कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों अभी तक हमने दोनों टीम के जितने भी प्लेयर थे उनके जितने भी रिकॉर्ड थे वो सब देख लिए। अब दोस्तों बात करते हैं हम कुछ टॉप परफॉर्मर्स के बारे में। तो यार ये जो टॉप परफॉर्मर्स है ये तो मैं आपको पिछले दोनों वीडियो में बताए हैं, ठीक है। तो इनके ऊपर अब हम ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। एक काम करो, आप चाहे इसे मोबाइल की स्क्रीन रोक के इनके स्क्रीनशॉट ले लो, मैं आपको फॉर्मेट जरूर समझा देता हूँ, अगर कोई नया भाई देख रहा हो तो उसको समझ में आ जाएगा, ठीक है। कुछ भी नहीं है, बस विराट कोहली है श्रीलंका के अगेंस्ट, इन्होंने 47 मैच खेले वनडे इंटरनेशनल के आज तक, जिनमें इन्होंने दो हज़ार तीन सौ तैंतीस रन बनाए और 65 का बैटिंग एवरेज होल्ड करते हैं, ठीक है। यानी कि बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं श्रीलंका के अगेंस्ट वनडे इंटरनेशनल में। वैसे ही रोहित शर्मा करते हैं, श्रेयस अय्यर करते हैं, ठीक है। के राहुल भी अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं, अक्षर पटेल और युजवेंद्र चहल भी करते हैं, अगर इनको बॉलिंग से सपोर्ट मिले, अगर स्पिनर को सपोर्ट मिले, ठीक है। और वही नीचे अविष्का फर्नांडो और दसुन सनाका का नाम आ जाता है, ठीक है। ये दोनों भी अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं इंडिया के अगेंस्ट। बस अविष्का फर्नांडो भी आउट ऑफ फॉर्म है और दसुन सनाका को हम अपनी स्मॉल लीग टीम में पिक कर ही लेंगे, ठीक है। तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये हो गए दोस्तों कुछ टॉप परफॉर्मर्स। अब दोस्तों देखो यार, इस वीडियो में मुझे आपको जितनी भी इन्फॉर्मेशन बतानी थी वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब आगे इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको एक टीम दिखाने वाला हूँ, लेकिन यार वही बात है, ये जो भी टीम मैं आपको दिखाऊंगा ये रहेगी अपनी सिर्फ और सिर्फ एक डेमो टीम, इसको फाइनल टीम मत समझ लेना और इसको कॉपी करके अपने कॉन्टेस्ट ज्वाइन मत कर लेना, आप अपना ही नुकसान करवा बैठोगे, ठीक है। अपनी जो फाइनल टीम होगी दोस्तों वो आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर टॉस के बाद, तो टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। ये जो वीडियो है वो ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है, दो मिनट में खत्म हो जाएगा, ठीक है। वीडियो खत्म करने के बाद आपको नीचे डिस्क्रिप्शन खोल लेना या फिर कमेंट बॉक्स खोल लेना, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक दिखेगी, उस पर क्लिक करना और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। बाकी दोस्तों अपनी जो डेमो टीम है वो आपकी स्क्रीन के सामने, इसमें देख लो मैंने कौन कौन से प्लेयर रखे हुए हैं और क्या क्या चेंजेस हो सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों अगर मैं बात करूँ विकेट कीपर सेक्शन की, तो मैंने कुशल मेंडिस को अपनी टीम में रखा है क्योंकि बंदा टॉप ऑर्डर में बैटिंग करता है और अच्छी बैटिंग भी कर सकता है। अगर आपको ज्यादा सेफ जाना हो तो भाई कुशल मेंडिस की जगह आप के राहुल को रख सकते हो या फिर दोनों को अपनी टीम में रख सकते हो एक साथ, ठीक है। तो ये एक चॉइस आपके पास बचती है। फिर बैटिंग सेक्शन से मैंने रोहित शर्मा, विराट कोहली, शुभमन गिल, इन टॉप थ्री को तो रखा ही है। साथ साथ नंबर चार पर बैटिंग करने वाले श्रेयस अय्यर को भी रखा है क्योंकि ये ट्रम्प कार्ड निकल सकते हैं। ये बंदा अट्ठाईस अट्ठाईस रनों की पारी खेल रहा है, बड़ी पारी में भी कन्वर्ट कर सकता है और बैटिंग फ्रेंडली पिच रहेगा तो और आसान हो जाएगा इसके लिए, ठीक है। इसलिए मैंने ट्रम्प पिक की वजह से श्रेयस अय्यर को रख लिया और शनाका को तो अपनी टीम में रखा ही है, ठीक है। फिर ऑलराउंडर सेक्शन से धनंजय डी सिल्वा और वानिंदु हसरंगा को मैंने अपनी टीम में रखा है। आप चाहो तो यहाँ से दोस्तों आपके पास हार्दिक पांड्या का ऑप्शन बचता है, आपके पास अक्षर पटेल का ऑप्शन बचता है, ठीक है। वो दोनों भी अच्छी चॉइसेज है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। इन दोनों को ही रखने का रीजन क्या है कि भाई एक तो धनंजय डी सिल्वा नंबर चार पर बैटिंग करके मेरे को दे देगा, ठीक है, नंबर चार या पांच पर बैटिंग कर लेगा, उसकी वजह से पॉइंट हो जाएंगे कुछ, और साथ ही साथ तीन चार ओवर बॉलिंग करेगा, एक विकेट भी ले लेगा तो और अच्छे पॉइंट दे देता है, ठीक है। और साथ साथ वानिंदु हसरंगा को इसलिए रखा है कि भाई क्लास स्पिनर है, दस ओवर करवा रहा है, पिछले दो मैच में विकेट नहीं लिए, क्या पता इस मैच में ले ले, सिर्फ उस रीजन की वजह से मैंने रखा है। बैटिंग के साथ पंद्रह बीस रनों से ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ मैं हसरंगा से, ठीक है। अगर आपको ड्रॉप करना हो तो कर देना, और पांड्या को उठाना उठा लेना, इसको दिक्कत नहीं है, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों मैंने सिराज को रखा है, रजीता को रखा है, उमरान मलिक को रखा है, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। अगर आप चाहो तो बस यहाँ से लाहिरू कुमारा का ऑप्शन और है उसको आप अपनी टीम में इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। बाकी दोस्तों अपनी टीम में यार जो भी चेंजेस होंगे, जो भी अपडेट होंगे, वो तो खैर मैं आपको टॉस के बाद अपने टेलीग्राम चैनल पर बता दूंगा, तो उसकी चिंता मत करो। बात करते हैं दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन के इन्हीं ग्यारह प्लेयर में, लेकिन उससे पहले देखो यार अपना जो वीडियो है वो ऑलमोस्ट खत्म ही हो गया। तो जिस भी भाई ने यार अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है वो जाते जाते यार वीडियो को लाइक जरूर करके जाना, ठीक है। इस वीडियो पर दोस्तों आप लोगों के लिए लाइक टारगेट सेट कर रहा हूँ मैं तीन हज़ार लाइक का, तीन हज़ार लाइक कंप्लीट करवा दो यार इस वीडियो पे, ठीक है। तो एक सेकंड लगेगा, जिस भी भाई ने वीडियो को लाइक नहीं किया हो वो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, ठीक है। खैर कैप्टन और वाइस कैप्टन की दोस्तों अगर मैं बात करूँ इन ग्यारह प्लेयर में, तो आपके पास विराट कोहली, रोहित शर्मा, इन दोनों का अच्छा चॉइस है, ठीक है। उसके अलावा अगर आप जाना चाहो तो श्रेयस अय्यर के साथ जा सकते हो, लेकिन रिस्की है, बहुत ज़्यादा रिस्की है, ठीक है। और अगर स्पिनर को सपोर्ट मिलता है, ध्यान रखना मेरी बात नोटिस करना, अगर फाइनल पिच रिपोर्ट में मैं बोलता हूँ कि स्पिनर को सपोर्ट है तो फिर आप हसरंगा वगैरह के साथ जा सकते हो, ठीक है। बाकी दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेस में भी कोई चेंजेस होंगे तो वो भी मैं आपके साथ टॉस के बाद अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा, ठीक है। ठीक है यार, आपको प्रोबो डाउनलोड कर लेना है, प्रोबो की डाउनलोड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, अपना ध्यान रखिएगा।